Hello students, find HCF by listing their factors, आपको पहले इस नमबर के दोनों नमबर के factor निकालने हैं, उसके बाद उनके common factor निकालने हैं, फिर हम उसके, उसका HCF निकालेंगे, do this A part by yourself, I am going to do the B part, 65, पहले हम 65 की factor निकालेंगे, सबसे पहला pair तो यही बनेगा बेटा, 1 multiply, 65, फिर 65 is not divisible by 2, as it don't have 0, 2, 4, 6, 8 at one's place, इसकी one's place पर 0, 2, 4, 6, 8 नहीं है, तो यह 2 से divisible नहीं है, 3 से देखेंगे, 6 और 5 को प्लस करेंगे पिटा, 11 आरा 11 भी 3 से divisible नहीं है, तो यह 3 से divisible नहीं होगा, 4 से भी नहीं है, 5 से है, तो हम लिखेंगे, 5 से इसको shortcut divide करके देखेंगे, बटा, 5 बन जब 5, 6 में से 5 गए, 1 बचा, 1 इस 5 के सामने लग गया, 15, 5, 3 जब 15, तो 13 आ गया, तो वी राइट, 5 में टिप्लाइ, 13, अब आगे है, किसी से divisible नहीं है, 6 से भी नहीं है, 6, 10 जब 60, 6, 11 जब 60, 6, 7 से भी नहीं है, 8 से भी नहीं, 9 से 13, लास्ट में यहां पर लिखा हुआ है, तो इसके इतने ही factor बनेंगे, पहले 1 और 5 लिखेंगे, फिर 13 और 65 लिखेंगे, इस तरीके से लिखने से यह increasing order में आते हैं, next 39, 1 multiply 39, 2 से divisible नहीं है, 0, 2, 4, 6, 8 नहीं है, 2 से नहीं है divisible, 3 से तो देखके पता चल रहा है, 3 बंजा 3, 3, 3, 3, 9, देखके पता चल रहा है कि 3 से हो रहा ही है, 3 बंजा 3, 3, 3 दीचा 9, 4 से नहीं हो रहा, 4, 9, 36, 4 से नहीं हो रहा, 5 से भी नहीं हो रहा, 6 से भी नहीं हो रहा, 7 से भी नहीं है, 8 से, 9 से, किसी के decreasing में नहीं आ रहा, वेटा 13 यहां लिखा हुआ है, तो इसके factors भी क्या हो गए, 1, फिर 3 लिखेंगे, फिर 13 लिखेंगे, फिर 39 लिखेंगे, ठीक है, अब common vector हम निकालनेंगे, 1 है और 13 है, तो common vector 1 और 13, highest common, HCF क्या होता है बेटा, HCF क्या है, highest common factor, तो highest मतला सबसे बड़ा common factor क्या है, 13, then 13 is your HCF, इसी तरीके से हम 60 को भी करेंगे, सबसे पहला pair, 1 multiply 60 बनेगा, फिर इसकी 1 प्लेस बस 0 है, तो ये 2 से divisible होगा, तो 2 से कैसे होगा, 2, 3 जा 6, 2, 0 जा 0, ऐसे shortcut divide करने की भी जरूत नहीं है, हमें पता है, 2, 3 जा 6, 0 का 0, तो 30 आ गया, ऐसे ये 3 से भी divisible होगा, 3, 2 जा 6, 3, 2 जा 6, जीरो का 0 आ गया, आप 60 को हम 4 से देख लेंगे, 4, वंजा 4, 60 में से 4, 6 में से 4 गया, 2 बचा, 2 जीरो 20 होगा, 4, 5 जीरो 20, तो क्या आ गया 15, तो हम 4 से divisible करके 15 लिख देंगे, और इसकी 1 प्लेस बस 0 है, तो ये 5 से भी हो रहा है divisible, तो 5 से भी देखेंगे हम, ये सारा काम आफ रफ पेपर में करेंगे, या फिर साइड में रफ का कॉलंब बनाएंगे, ठीक है, 5 से करेंगे, 5 अंजा 5, 6 में से 5 गया, 1 बचा, 1 और 0, 10 हो गया, 5 तो 12 आ गया, तो 6 मल्टिप्लाइ 12 लिख देंगे, अब 6 तेंजा 60, उसके बाद ये 7 से भी नहीं हो रहा, 8 से भी नहीं हो रहा, 9 से भी नहीं हो रहा, 2 से डिविजबल नहीं है, 0, 2, 4, 6, 8, कुछ नहीं है, तो ये 2 से डिविजबल नहीं है, 3 से लेखेंगे, 5 और 1 को प्लस करेंगे, 6, 6 आता है 3 की टेल में, तो ये 3 से डिविजबल है, तो हम करके देखते हैं इसको 3 से, 3, 3, 9, 10 में से 9 गए, 1 बचा, 15 हो गया, 35 आ गया, तो हमने लिख दिया, 3 मल्टिप्लाइ, 35, अब ये 5 से हो रहा है, इस असान है, 5 से 10, 5, 1 जब 5, 91 आ गया, 5 के बाद ये 6 से नहीं हो रहा, अब 7 से लेखेंगे, 7 से हो रहा है, 7 बचा, 3 और 5, 35, 7, 5, 35, बेटा हम एक एक नमबर से चेक करेंगे, तभी हमें सारे फैक्टर से पता चलेंगे, 7 मल्टिप्लाइ, 15 आ गया, ये पेर, अब सबसे पहले हम 1, 3, 5, 7 लिखेंगे, फिर एं 15, 21, 35, और 105 लिखेंगे, एक नमबर से लिखेंगे, 1, 3, फिर 5, फिर 15, ठीक है, कॉमन मल्टिप्ल आके, 4 आ गया, और हाइस्ट कॉमन मल्टिप्ल क्या है, 15, then 15 इस आवर एक्सियर, नेक्स्ट कोश्चन है, पूरा कोश्चन लिखने के ज़रत नहीं है, इतने से ही हमें आंसर पता चल रहा है, A shopkeeper has to keep 36 boxes of books in equal piles, एक shopkeeper equal piles में 36 boxes, books के जो box है, उनको रखता है, Write down at least 4 ways, 4 तरीके से बताईए, which he can place the boxes of books, 4 ways ऐसे बताईए, जिस तरीके से वो boxes of books को रख सकता हो, तो हमें factors के जो हम pair बनाते हैं, वही बनाने, 4 बोले मैंने 5 बनाए, same इसी तरीके से ये भी होगा, ठीक है, Now come to the next, common multiple लिखना है, पेटा पहले हम write the first 3 common multiple, तो पहले हम 5 की table लिख देंगे, फिर हम 15 की table पेटा ध्यान से लिखेंगे, 15 की table पूरी लिखने की जुरूत नहीं है, यहां तक हमें पताई चल रहा है, common निकल गए हैं, तो हम बस यही तक ही लिखेंगे, 45 तक भी लिख सकते हैं, 15 common है, 30 common है, 45 common है, तो यह common multiple आ गए, 15, 30, 45, आगर आप सिर्फ बोलता है, कि write the first 3 multiples, तो हम सिर्फ यही तक question करेंगे, सिर्फ हम इतना question ही करेंगे, फिर पूछा है common multiple, तो हम common multiple भी लिख देंगे, ठीक है, इसी तरीके से यह question भी होगा, अब इसमें list, find LCM by listing multiples, सेम ऐसे ही होगा यह भी, देखिए common multiple निकालना है, पहले हम 10 के multiples लिख देंगे, फिर हम 20 के निकलेंगे, लिखेंगे, फिर हम common multiple निकालेंगे, 20, फिर 40, फिर 60, 3 common multiple निकाल दिए, LCM का मतलब lowest common multiple, lowest common multiple क्या है, 20, तो 20 is our LCM, इस एक question निवेटा, तीन question है आपके, अगर multiple पूछा है तो इतना लिखेंगे, अगर common multiple पूछा है तो इतना लिखेंगे, और LCM पूछा है तो इतना लिखेंगे, ठीक है, एक ही question में आपके तीन question है यह, इसी तरीके से हम इसे भी करेंगे, पहले 18 के multiple लिखेंगे, फिर 30 के लिखेंगे, फिर उसमें से common निकालके, जो सबसे छोटा होगा, that is your LCM. Next, देकी, write the given numbers, are even or odd, नीचे दिये वे number even है या odd, अगर one place पर 0, 2, 4, 6, 8 है तो even, अगर 0, 2, 4, 6, 8 नहीं है तो odd, easy है बहुत जादा question यह, 0, 2, 4, 6, 8 नहीं है तो यह क्या हो जाएगा, odd हो जाएगा, 0 है तो even हो जाएगा, 0, 2, 4, 4 है तो पेटा यह even हो जाएगा, 0, 2, 4, 6, 8 कुछ नहीं है तो odd यहां भी 0, 2, 4, 6, 8 कुछ नहीं है तो odd हो जाएगा हमें 0, 2, 4, 6, 8 को once place पर देखना है बस next इसमें prime factorization निकाख करना है हमें factor tree method से तो 32 बेटा किसकी table में आता है 8, 4, 4, 32 चाहे 8, 4, 32 लिखो चाहे 4, 8, 32 लिखो अब 8 किसकी table में आता है 8 आता है 4 की table में 4, 2, 8 4 किसकी table में आता है 2 की table में 2, 2, 4 अब यह 4 किसकी table में आरहा है बेटा 2, 2, 4 तो इसके prime factors क्या होगे 2 multiply 2, multiply 2, multiply 2, multiply 2 5 times हम 2 को लिख देंगे factors निकाल देंगे ठीक है अब 108 किसकी table में आता है 12, 9 जा 108 12 किसकी table में आता है 3 और 4 की table में आता है 12 और 9 किसकी table में आता है 3 और 3 की table 3, 3 जा 9 आता है तो अब आगे यह तो आगे होगे नहीं 4 आगे होगा और और factorize करेंगे हम 4 को 2, 2 जा 4 now हमारे prime factors क्या होगे 3 into 2 into 2 into 3 into 3 ठीक है यह prime numbers लिखे है मैंने बिटा 50 तक इसको learn करेंगे आप this is 2 2, 3 ठीक है यह आप learn करेंगे अब आप find the pairs in which the larger number is a multiple of a smaller one बड़ा number छोटे number का multiple है या नहीं अगर table में आता है तो yes नहीं तो no 14 की table में 24 नहीं आता तो no 3 की table में 28 नहीं आता तो no 14 की table में 112 आता है 14, 8 जा 112 आता है तो yes 13, 8 जा 104 तो yes table में आ रहा है तो yes yes the larger number is a multiple of a smaller one otherwise no अब यह 5th multiple of 19 19 का 5th multiple पूछा है तो 19, 5 जा लिख दो ठीक है, 19, 5 जा 95 ठीक है multiples of 7 that are less than 30 30 से छोटे जितने भी 7 के multiples है वो लिखेंगे अब तो 7 की table को multiply करेंगे और 30 तक जितने भी आरें उनको लिख देंगे मतल्ट table पढ़के हो जाएगा हमारा यह question 7 जा 7, 7 जा 14, 7 जा 24, 7 जा 24, 7 जा 24, 7 जा 24, 7 जा 28 7 जा 5, 35 बढ़ा हो रहा है 30 से तो हम यहीं तक table लिख देंगे अब multiples of 4 between 30 and 60, 30 और 60 के बीच के multiple लिखने है तो 4 की table में 30 से ज्यादा जो आता है वहां से शुरू कर देंगे 4, 8 जा 32, 4, 9 जा 36, 4, 10 जा 40 तो अभी 60 तो बहुत दूर है तो हम 4 को 11 से multiply करेंगे तो 44 आ गया फिर हम 4 को 12 से multiply करेंगे तो 48 आ गया फिर हम 4 को 13 से multiply करेंगे तो 52 आ गया फिर हम 4 को 14 से multiply करेंगे तो 56 आ गया अब आगे आप 60 से बढ़े आएंगे इसलिए हमने छोड़ दिया 60 आएगा वो नहीं लिखना between के लिखने है बस आप multiples of 7 between 40 and 60 40 और 60 के बीच के multiple लिखने 7 की table के तो 7 की table 40 से बढ़ा क्या आ रहा है 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 बढ़ा हो गया 60 से इन दोनों के बीच के लिखने है ठीक है ओके थैंक यू स्ट्वेंट्स